एक शहर में रंजना अपने पति निखिल के साथ रहती थी। निखिल का एक छोटा भाई कुणाल भी था। निखिल और रंजना दोनों ही कम पढ़े लिखे थे, लेकिन वो दोनों कुणाल को पूरे मन से पढ़ा रहे थे। निखिल और रंजना को कोई औलाद नहीं थी। एक दिन कुणाल बाहर से आया।
भैया, मुझे आपसे एक बात करनी है। हाँ बोलना छोटे, क्या हुआ? भैया, मैं एक लड़की को पसंद करता हूँ, उसका नाम शिल्पा है। अब मुझे उससे शादी करनी है। लेकिन तेरी पढ़ाई का क्या होगा छोटे? भैया, अगर मेरी शादी अभी शिल्पा से नहीं हुई तो उसकी शादी किसी और से हो जाएगी, फिर मेरी इस पढ़ाई का कोई मतलब नहीं रह जाएगा।
किचन से रंजना भी बाहर आ गई। क्या हुआ? क्या सीक्रेट बातें हो रही हैं? हमें भी तो कुछ बताओ।
कुणाल शादी करने के लिए बोल रहा है,
तो इसमें गलत ही क्या है? सही ही तो है। मैं तो कब से ऐसा चाहती थी।
लेकिन इसकी पढ़ाई?
लड़की बंदरिया थोड़ी है जो किताब फाड़ेगी। कुणाल ने कोई अच्छी और समझदार लड़की ही चुनी होगी। निखिल और रंजना ने कुणाल को शिल्पा से शादी करने की परमिशन दे दी और जल्दी ही दोनों की शादी हो गई। शिल्पा भी घर में आ गई और कुणाल ने पढ़ना छोड़ दिया। कुणाल, पढ़ना क्यों छोड़ दिया?
तूने तो कहा था ना कि तू पढ़ता रहेगा।
शिल्पा भी अंदर से निकलकर आई। आप दोनों कौन होते हैं कुणाल को बताने वाले कि उसे क्या करना चाहिए या क्या नहीं करना चाहिए?
शिल्पा, हम दोनों को कुणाल से बहुत उम्मीदें थी, लेकिन
लेकिन क्या यही ना कि वो उम्मीद टूट गई है? उम्मीद अपनी औलाद से की जाती है, भाई से नहीं।
ये मेरी औलाद।
ओह सॉरी, मैं तो भूल ही गई थी कि तुम कभी औलाद का मुंह देख ही नहीं पाओगे। इसलिए ही कुणाल को बच्चा बनाकर रखना चाहते हो ताकि उसके पैसे पर तुम दोनों ऐश कर सको। हाँ,
शिल्पा, वो मेरे बड़े भैया और भाभी हैं, तुम उनसे ऐसे बात नहीं कर सकती हो।
तुम मेरे पति हो और तुमसे भी कोई ऐसे बात नहीं कर सकता।
मुझे तुमसे बात ही नहीं करनी चाहिए थी।
कुणाल गुस्से में वहां से चला गया। कुछ दिन ऐसे ही बीत गए। फिर एक दिन शिल्पा को किसी काम से बाहर जाना था। कुणाल और शिल्पा दोनों पूजा कर लो, फिर मैं तुम्हारे लिए कुछ अच्छा सा बना देती हूँ। दीदी, आपने पढ़ाई लिखाई क्यों नहीं की थी? क्या तुमको इतना भी नहीं पता कि हम इंटरव्यू के लिए जा रहे हैं? तो तुम्हारे इन फालतू कामों के लिए हमारे पास समय नहीं है। माफ करना।
भाभी, आप क्यों माफी मांग रही हो?
कुणाल, अगर मुझे पहले पता होता कि तुम्हारी फैमिली इतनी गवार और चीप है तो मैं कभी तुमसे शादी नहीं करती। तुम्हारे भैया भाभी तो बिल्कुल पढ़े लिखे नहीं है। क्या खाना है, क्या पहनना है, कोई सेंस ही नहीं है।
शिल्पा, मम्मी पापा के जाने के बाद भैया भाभी ने ही मुझे संभाला है, तो तुम उन पर कमेंट मत किया करो।
अच्छा जी, मतलब अब मैं सच कहना भी छोड़ दूं? लड़ झगड़ कर दोनों बाहर चले गए। दिन ऐसे ही बीतते जा रहे थे। एक दिन सुबह सुबह शिल्पा खुशी से झूमती हुई आई और आकर कुणाल से कहा, Kunal, Kunal, I am pregnant. ये बात सुनकर कुणाल, रंजना और निखिल तीनों बहुत खुश हो गए।
सॉरी कुणाल, मुझे सबके सामने ये सब नहीं बताना था, लेकिन मैं खुशी में पागल हो गई थी। हम तो बहुत खुश हैं शिल्पा, लेकिन तुम दुखी क्यों हो रही हो? आप दोनों खुश हो इसलिए ही मैं दुखी हूँ, क्योंकि तुम बांझ हो और मैं बिल्कुल नहीं चाहती कि तुम्हारा साया भी मेरे बच्चे या मेरी खुशियों पर पड़े। ये सुनकर रंजना फूट फूट कर रोने लगी। निखिल भी कुछ याद करके रोने लगा।
कुणाल, तेरी अब तक की जिम्मेदारी हमारी थी, लेकिन अब हम यहाँ से जा रहे हैं। नहीं भैया, मुझे छोड़कर मत जाओ। तू जानता है कुणाल कि रंजना ने बांझ होने के कितने ताने सुने हैं, लेकिन फिर भी उसने सच नहीं बताया। कैसा सच भैया? अब इस सच को रहस्य ही रहने दो, हम दोनों यहाँ से जा रहे हैं। नहीं भैया प्लीज, आपको मेरी कसम है। जब माँ पापा की मृत्यु हुई तब मैं भी पढ़ाई करता था और तू बहुत छोटा था, लेकिन फिर तेरी जिम्मेदारी मेरे ऊपर आ गई और मैंने पढ़ाई छोड़ दी। मैं काम करके तुझे पालने लगा, फिर मेरी रंजना से शादी हो गई।
निखिल रहने दो, अब कुछ मत बताओ।
नहीं रंजना, आज इन्हें सुनने दो कि शादी के बाद तुमने और मैंने अपने बच्चे नहीं करने का फैसला लिया था, क्योंकि हमने कुणाल को ही अपना बच्चा मान लिया था और ये रंजना उसी दिन से ताने सुन रही है, लेकिन कुणाल के लिए सब सुन लिया इसने।
इतना सुनकर कुणाल फूट फूट कर रोने लगा। शिल्पा को भी इस बात का एहसास हो गया। मुझे माफ कर दो दीदी, मैंने अनजाने में आप दोनों के साथ बहुत गलत किया है, मुझे माफ कर दो। रंजना और निखिल ने दोनों को माफ कर दिया और फिर साथ साथ खुशी से रहने लगे।